जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bharti airtel के बारे में। bharti airtel के आज क्वार्टर थ्री नंबर्स फाइनली हमारे सामने आ चुके हैं। शेयर ने आज ज़बरदस्त क्लोजिंग दी है, अपने ऑल टाइम हाई से जस्ट थोड़ा सा नीचे क्लोज दिया है, आज अपने ऑल टाइम हाई को भी निकाला है। तो इस वजह से जो ज़बरदस्त तेज़ी हमें देखने को मिली थी उस पर हम तो बात करेंगे ही, साथ ही में क्वार्टर थ्री के किस प्रकार के नंबर आए हैं उन्हें हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे और कोई भी लेटेस्ट अपडेट होगा वो मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा। साथ ही में अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी लेटेस्ट अपडेट होगा वहाँ पे आपको टेलीग्राम, मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ आप ज्वाइन कर लीजिएगा। फ्री टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर आपको अपडेट मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर हम यहाँ पे अगर देखें bharti airtel की आज जो बोर्ड मीटिंग थी उसमें फाइनली रिजल्ट जो है वो सामने निकल के आ चुके हैं। अगर हम उन रिजल्ट को थोड़ा और डीपली नीचे की साइड जाते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ सब आपके सामने ही है। अगर आप यहाँ पे देखें जो सेक्शन वन है वो परफॉर्मेंस के ऊपर है। अब रिज़ल्ट ये किस प्रकार के हैं पहले तो मैं आपको वो समझा देता हूँ। ये रिज़ल्ट जो आंकड़े हैं वो मिलियंस में है, ठीक है। पहली चीज़ तो ये मेरे से कई बार गड़बड़ हो जाती है नंबर्स में, वो मैं क्लियर कर देता हूँ। दूसरी चीज़ अगर आप यहाँ पे देखें तो दिसंबर 2020 में अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो 439 मिलियन से 457 मिलियन हो गए हैं जो ऑपरेटिंग हाइलाइट्स हैं, जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हम बोल सकते हैं। अगर आप कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल्स यहाँ पे अगर देखने की बात करें तो उसमें भी 250 मिलियन से 265 मिलियन की ग्रोथ हमें देखने को मिली है। साथ ही में अगर आप रिवेन्यू की बात करें तो वो 3,373 मिलियन से बढ़कर 3,578 मिलियन हो चुका है, तो रिवेन्यू में भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। एबिटा की बात करें वो भी 1515 से बढ़कर हमें देखने को मिला है, जो कि 1548 की तरफ हमें देखने को जा रहा है। एबिटा मार्जिन बात करें 44.9% से 45.9% हमें देखने को मिल रहा है, जो कि bharti airtel की परफॉर्मेंस हम बोल सकते हैं काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें वैल्यूएशन इंडिकेटर्स में तो मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है हमें 2.296 मिलियन से बढ़कर 2.779 मिलियन जो है वो दिखाई दे रहा है, जो कि पॉजिटिव चीज़ हम बोल सकते हैं वैल्यू अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन किसी कंपनी का बढ़ रहा है तो। एबिटा की बात करें 8.23 से बढ़कर 8.73 हमें देखने को मिल रहा है। अगर हम लास्ट ईयर से कंपैरिजन करते हैं तो वो लास्ट ईयर से अभी भी नीचे है, मगर उस लेवल्स तक पहुंचने की कोशिश कर रहा है। पीई रेशियो की बात करें तो पीई बढ़कर आया है, 13.15 का पीई हमें देखने को मिल रहा है, जो कि बढ़कर आया है लास्ट क्वार्टर से। अब हम यहाँ पे और बात करें, यहाँ पे नीचे की साइड फाइनेंशियल, यहाँ पे तो टोटल रिवेन्यू की अगर आप बात करें, इंपॉर्टेंट क्या है टोटल रिवेन्यू। रिवेन्यू में अगर आप ग्रोथ देखें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो 21% की ग्रोथ आई है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें यहाँ पे तो 24% की ग्रोथ हमें देखने को मिली है रिवेन्यू में, ठीक है। अब अगर आप बात करें एबीटा की, एबीटा में 38% की growth quarter on quarter basis पे देखने को मिल रही है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की अगर आप बात करें तो 9,100 करोड़ का जो लॉस था सेम ईयर लास्ट ईयर में, ठीक है, उसको अगर आप कंपैरिजन करते हैं तो 5,918 करोड़ के प्रॉफिट में आई है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर आप सेम क्वार्टर लास्ट ईयर से कंपैरिजन करते हैं तो 165 करोड़ का प्रॉफिट आपको एयरटेल के रिजल्ट में देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो 1500 करोड़ यहाँ पे देखने को मिल रहा है, बहुत ज़बरदस्त जंप इसमें भी आता हुआ देखने को मिला है। नेट इनकम की बात करें उसमें ज़बरदस्त जंप है। तो मतलब भाई धमाकेदार नंबर्स एयरटेल ने पेश करे हैं और इस वजह से अगर आप देखें तो पिछले कुछ टाइम से रिलायंस के शेयर में दबाव देखने को मिल रहा है। एसेट्स की बात करें तो एसेट्स में बढ़त जो है वो देखने को मिली है, वो भी बहुत पॉजिटिव चीज़ है। लायबिलिटीज़ में बात करें तो वो कम हुई है। तो all in all I think इससे ज़्यादा बेहतर नंबर्स आप मतलब एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि एयरटेल से आपको देखने को मिलेंगे। ज़बरदस्त नंबर्स हमें देखने को मिले हैं। अब यहाँ पे हम टेक्निकली स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करेंगे कि एयरटेल का किस प्रकार का स्ट्रक्चर बन रहा है और इस हिसाब से कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स और पॉइंट्स हमें ध्यान में रखने चाहिए। सबसे पहली चीज़ अगर आप यहाँ पे देखें तो डेली चार्ट में अगर आपको एक पैटर्न दिख रहा होगा, जितने भी लोग टेक्निकल्स जानते हैं, यहाँ पे clear pole and flag pattern का ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। और अगर इसने इससे ऊपर, जो कि आज इसका टॉप है, इसके ऊपर किसी भी दिन क्लोजिंग दी तो इसमें एक रॉकेट मूव आएगा जो कि इसे 700 तक के लेवल तक लेके जा सकता है। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, 700 तक के लेवल तक लेके जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे एक डबल बॉटम पैटर्न बन रहा है, प्लस जो 5G वाली न्यूज़ है वो फिर से तूल पकड़ रही है, एयरटेल जो 5G launch करने वाला है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। इस वक्त ज़बरदस्त मोमेंटम आपको एयरटेल के शेयर में देखने को मिल सकता है, स्पेशली रिजल्ट इतने धमाकेदार आने की वजह से। मगर लेवल्स क्या ध्यान रखने हैं, अगर ये 622 का लेवल जो आज इसने छुआ है, अगर ये इसे आज निकालता है तो इसमें एक रॉकेट मूव आएगा, जो पहला टारगेट आपके लिए बनेगा that would be 655 के अराउंड, और दूसरा टारगेट that would be 700। तो अनचार्टेड टेरिटरी में निकल जाएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, इन पर ध्यान रखिए। नया लॉन्ग इनिशिएट करना है, कल 622 निकालता है, आप बिल्कुल आराम से लॉन्ग इनिशिएट कर सकते हैं बिना किसी टेंशन के। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।